हेलो मेरे शक्तिमानों, तो मैं आज आप लोग को बता देती हूँ cuet के एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन फॉर्म्स ऑलमोस्ट बहुत सारे बच्चे भर चुके होंगे, लेकिन इसी बीच में कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने मेल्स किए थे एनटीए को रीओपन करने के लिए cuet के रजिस्ट्रेशन विंडो। तो मैं आप लोग के लिए बता दूं कि एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है जो कि आप सभी को कल मिल चुकी होगी कि एनटीए ने दोबारा से रीओपन कर दिया आप लोग के लिए रजिस्ट्रेशन विंडो। लेकिन इसी बीच में आपको एक बात का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वो ये है कि आपकी जो लास्ट डेट है अभी रजिस्ट्रेशन विंडो की बंद होने की, जिसमें आप फ़ीस को सबमिट कर सकते हो, अपने फॉर्म्स को फिल कर सकते हो, वो इलेवेंथ में होने वाली है। तो आपके पास अभी भी एक दिन का समय बचा हुआ है, आप अपने जितने भी काम हैं उनको पूरे कर लीजिए एंड इलेवन मई 2023 के बाद आपकी रजिस्ट्रेशन विंडो बंद हो जाएगी। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ट्वेल्थ मई एंड थर्टीन्थ मई में आपको टाइम मिलेगा कि आप करेक्शन कर सकते हो, लेकिन आप लोग फिल नहीं कर, फ़ी फिल नहीं कर पाएंगे। तो आप यहाँ पर लिखा हुआ भी है, आप देख सकते हो। Let me on the highlighter, okay. तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर साफ तौर पर लिखा हुआ है कि जो examination and the make, make the payment of the fees is still eleventh में। तो इलेवेंथ मई में आप मतलब फ़ी भर सकते हो तब तक, लेकिन the correction in the particulars of the online application form is from twelve to thirteen May 2023। लेकिन अगर आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर कोई मिस्टेक कर दी है तो उसका ऑप्शन आपके पास ट्वेल्व एंड थर्टीन्थ रहेगा। तो अपने एप्लीकेशन फॉर्म्स अगर नहीं फिल किए हैं तो अभी के अभी जा कर के फिल कर दीजिए, देर मत कीजिए बिल्कुल भी। और अगर इसके अलावा आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में, पर्सनली सबके जो कमेंट्स होते हैं उनके रिप्लाई करती हूँ। और तब तक के लिए टाटा बाय बाय सी यू, फिर मिलेंगे। लाइक ज़रूर कर दें, वीडियो को शेयर कर दें, क्योंकि अभी भी बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं cuet के ही आपके दोस्त भाई बंधु हैं, आपके एस्पिरेंट्स हैं, जिन तक ये वीडियो जाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ताकि वो लोग अपने जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म्स हैं उनको टाइम से फिल कर सकें और इन्फॉर्मेशन गेट कर सकें। बाकी हर एक छोटी बड़ी इन्फॉर्मेशन के साथ मैं आपको अपडेट करते रहूँगी, तो हमारे साथ बने रहिए। तब तक के लिए टाटा बाय बाय सी यू।